किसान भाईयों आज कि इस वीडियो में बात करेंगे टमाटर की एक ऐसी हाइबर्ड वायराइटी के बारे में जिससे आप लगातार 5-6 महिने तक टमाटर की हार्विस्टिंग कर सकते हैं और टमाटर की यहाँ वायराइटी टमाटर में लगने वाले TOLCV वायरास यानि टोमेटो लीफ करल वायरास के प्रति उच्छ इस्तर पर रोग प्रत्रोधी किस्म है यहाँ वायराइटी है BSF ननहिम्स कंपनी की US 28 तिरपन किसान भायों इस वीडियो में US 28 तिरपन टमाटर की लगाने से लेकर हार्वेस्टिंग तक की संपूर जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है और आपको यहाँ बीच कैसे और कितने रुपए में मिलेगा वीडियो के लास्ट में इस बात पर भी चर्चा करने वाले है नमस्कार किसान भायों मैं आई उसको स्वाध स्वागत है आपका मिश्टर हिंद फार्मिंग यूटूब चैनल पर किसान भायों यूएस 28 तिरपन वाराइटी टमाटर की एक हाइबर्ड वाराइटी है जिसको BASF ननहेम्स द्वारा विक्सित किया गया है किसान भायों यूएस 28 तिरपन वाराइटी के पौधे इंडिटर्मिनेट यानि लंबे और नियमित बढ़वार वाले होते हैं और इस वाराइटी के पौधे उच इस तर पर TOLCV वायरस यानि टमेटो लीफ कर्ड वायरस के प्रति सहनसील होते हैं जो गर्मियों के मौसम में उच तापान के प्रति भी सहनसील हैं टमाटर की यूएस 28 तिरपन वाराइटी के फल गोल आकार के 100-110 ग्राम के और लंबी दूरी यातायाद के लिए उपयोग हलके मोटे चिलके के होते हैं किसान भायों टमाटर की इस यूएस 28 तिरपन वाराइटी को इसपेसली सर्दी और बारिस के मौसम में मैदानी छेत्रों में लगाये जा सकता है और गर्मियों के मौसम के लिए पहारी छेत्रों के लिए उपयोगत है लेकिन बहुत सारे किसान भाई टमाटर की इस वराइटी को भारत के मैदानी छेत्रों में भी गर्मियों में लगा रहे हैं और लगबग 38-40 डिग्री सेलसियस तापमान तक बढ़िया उत्पादन देखने को मिल रहा है गर्वियों में टमाटर की इस वराइटी को मैजानी छेतरों में लगाने पर इसके फल ज्यादा टमपरेचर पर पूरी तरीके से लाल नहीं पक पाते हैं बस यही एक समस्चा देखने को मिलती है जिसको climate control पर ध्यान देकर पूरी तरीके से नियंत्रण में लिया जा सकता है किसान भाईयों आप टमाटर की इस variety की nursery बारिस के मौसम के लिए जून से जुलाई महीने में कर सकते हैं और सर्दियों के मौसम के लिए स्टेप्टमबर का महीना उप्युगत रहता है इसके अलावा किसान भाईयों गर्मियों के मौसम के लिए आप इसकी nursery दिसमबर और जनवरी महीने में कर सकते हैं टमाटर की US 28 तिरपन वेराइटी टमाटर की एक indeterminate plant type की वेराइटी है इसके पौदे थोड़ा ज़्यादा बड़े और सठाओ वाले होते हैं इसके लिए इसकी transplanting करते समय पौदे से पौदे की दूरी देड़ से दो फिट और बेट से बेट की दूरी लगबग 3-4 फिट रखना चाहिए किसान भाइयो टमाटर की इस वेराइटी की पहली हारवेस्टिंग रुपाई से लगबग 70-75 दुनों में स्टार्ट हो जाती है और अच्छे संतुलित खाद प्रबंतन और कीट नियंत्रन के साथ लगबग 4-5 महिने की हारवेस्टिंग में अनुमानित उत्पादन लगबग 20-25 मैटरिक टन प्रती एक अरदर से हो जाता है मार्केट में किसान भाईयों इसका 10 ग्राम सीट लगबग 500 रुपए में उपलब्द है यदि आपके लोकल मार्केट में याबेज उपलब्द ना हो तो डिरिस्किप्सन में दिये गए लिंक से जाकर आनलाइन बेज खरीद सकते हैं और वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई तो प्लिस वीडियो को लाइक करिए और ऐसे ही खेती किसान जुड़े वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहन